कुक्सा पांच प्रक्रण दस गनित का जादू दसवा और सोवा भाग अब दसवा भाग किसे कहते हैं अगर कोई चीज है उसके हम उसके एक दस सर पart apd दस एक जैसे भाग करते तो एक भाग को कहते हैं उसका दसवा भाग जैसे कि एक दो तीन चार पांच चेस साथ 8 और दस होगा उसको यह बड़े भाग का दसवा भाग अगर इसके सो टुक्रे करेंगे चोटे-चोटे तो वह सबसे चोटी पैंसिल की लंबाई। तो आप के पास पैंसिल होगी। मेरे पास यह पैंसिल यह ठीक है। तो जीरो पे रखा, एक दो, तीन, चार, पाँच और इसके आगे थोड़ा आ रहा है एक दो, तो यह होगी 5 cm और उसके बाद है ना, तीन आ रहा है, तो 3 mm, या फिर इसको ऐसे लिखते है, 5.3 cm, या तो कहते है तो 5 cm, 3 mm, अब मिलि मिलि मीटर के आए, तो एक सेंटि मिलि मिल देखो यह तीन और चार के बीच में देखो तो टोटल उसके 10 भाग किये हुआ है पांच भाग के ऊपर एक बड़ा एरो किया हुआ है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस इस तरह से तो एक सेंटिमीटर के दसवे बाग को कहते हैं एक मिलीमीटर इस पैंसिल की बड़ा तो मैं सोच रहा हो इसकी लंबाई पांच सेंटिमीटर होगी इसे स्केल से मापा हूए तुम्हारा अंदाजा कितना अच्छा है तो चलो इसको हम शेयं केमा नापते तो यह रहिए इस पर जीरो रखा यह पर ऑपर तो यह अंदाजा गलत हो रहा है कितना हा southern एक के बाद 5 तो यह 3.5 cm है तीन और चार के बीच में है तो हमारा अंदाजा थोड़ा सा अच्छा है इतना बुरा नहीं है लेकि एकदम सही नहीं रहा हम देख सकते हैं कि अंजु ने एक लैंस का उप्योग किया है जिसे की पैंसिल बड़ी दिखाई देती है तो लैंस से आप लोगोंने खेला होगा तो लैंस कुछ इस तरह का आता है तो यह रहा मेरे पास लैंस यह रहा यह काच का आता है इस तरह का होता है इससे क्या होता है सब कुछ बड़ा दिखता है अगर इससे अपने खेला होगा तो जो सूरिय की प्रकास है उसको हम एक जग वह बड़ी दिखाई देती है कि जैसे कि चलो यह हो पर जीरो रखा और यहां पर अब उसको नाखते है इसको थोड़ा उप ले जाएंगे तो एक्दम बड़ा दीखे तो मैं पता चल जाहेगा कि एकदम सही माप कौन सा है जीरो पर है और एकदम सही नाख स को इस तरह से लै करके देखने में जो वईदनानिक होते हैं या फिर लेब में जो काम करते हैं वो लोब भी इसका बहुत इस्तमाल करते हैं तो इससे पैंसिल बड़ी दिखाई देती है और एकदम पता चाल जाता है कि exactly कहाँ पर है यह तीन सेंटीमीटर से ज्यादा लंबी है तो तीन के आग आज नौ दस तो दस भाग है तो हर भाग एक सेंटीमीटर का दस्वा भाग है तो यह हो गया एक सेंटीमीटर और उसका एक भाग यानि दस्वा भाग एक सेंटीमीटर के एक दस्वे भाग को एक मिलीमीटर कहते है तो यह छोटा नाप है उसको एक मिलीमीटर कहते है ओ तो यह पैंसिल तीन सेंटीमीटर और छे मिलीमीटर लंबी है तो यह तीन सेंटीमीटर उसके बाद एक दो तीन चार पांच पांच पर एक बड़ा मार्क होगा थोड़ा सा उसके बाद एक तो यह 6 तो यह 3 cm और 6 mm लंबी पैंसिल है अब इसके बाद है चींटी तो देखो एक, दो, तीन तो यह कितनी लंबी है? 3 mm लंबी है अब यह बड़ी चींटी है पर मैं बहुत लंबी हूँ एक सेंटी मिटर के सात दस्वे भाग के बराबर या तो यह 1 cm पूरी नहीं है, उससे कम है उसके कितने भाग है 7 तो उसको कहता है 7 दस्वे भाग तो दस में से उसका 7 भाग है थीले? तो उसको कहता है 7 mm तो यह चींटी है, यह 7 mm लंबी है, हम 1 cm के 1 दस्वे भाग को 0.1 cm कहते हैं, ठीक है, 2 होगा तो 0.2, 3 होगा तो 0.3 इस तरह से, हम इसे सुन्य दस्मलव 1 cm पढ़ते हैं, इंगलिस में 0.1 कहते हैं, हिंदी में सुन्य दस्मलव 1 cm, तो 1 mm, 0.1 cm के बराबर है, उसके बाद इसका नातना है, इस पैंसिल की लंबाई कितनी है, तो यह पैंसिल है, इसकी लंबाई कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे, तो यह 6 mm, इसकी लंबाई सेंटीमिटर में कितनी है, तो इसको लिखेंगे, 6 है, तो यह होगा, 0 0.6 mm, उसके बाद है मेंडग, मेंडग है और उसके कुछ सवाल है, क्या तुमने मेंडग देखे, तो मेंडग होते हैं, खेल, बारिस में दिखते हैं, कहां, तो बारिस में वो बार आके खेलते होते हैं, तुमने कितनी तरके मेंडग देखे, तो देखो, मेंडग छोटे भी बड़े भी आते हैं सभी मेठकों की लंबाई एक जैसी होती है अगर बच्चा है तो उसकी लंबाई काम होगी बड़ा है तो ज्यादा होगी उसके अलावा उसकी भी कुछ जातिया होती है अगर बार के देश का कोई मेठक होगा तो उसका बड़ा होगा लंबाई और कुछ छोटे भी आते हैं तो एक है गोल्ड मेठक तो एकदम छोटा सा मेठक है इस तरह का मेठक दुनिया के सबसे छोटे मेठकों में से एक है सबसे छोटा जिसकी लंबाई बहुत काम होती है इसकी लंबाई केवल 0.9 cm तो वो कितनी होगी यह 9 mm जितनी होगी एक सेंटीमेटर से थोड़ी कम अंदाजा लगाओ कि ऐसे कितने मेडग तुमारी छोटी उंगली पर बैठ सकते हैं तो देखो यह रही मेरी छोटी उंगली तो ऐसे कितने होगे तो 9 mm जितनी होगी एसे 4 मेडग मेरी उंगली पर बैठ सकते हैं उसके बाद है बुल मेटक यह बड़ा मेटक है पर यह सबसे बड़े मेटकों में से एक है इसकी लंबाई 30.5 cm तक होती है यह हमारी स्केल है यह कितनी है 0 से लेके 15 तक तो यह उससे थोड़ा ज्यादा तो 30.5 तक ही होती है बड़ा होता है इसके हाथ में कितना बड़ा है और यह उंगली पर आ जाता है 0.9 cm का क्या मतलब है यह खल जे गया मिलीमीटर के बराबर है तो यह कितने बराबर है तो यह 9 mm के बराबर है हम यह भी कर सकते है कि यह 1 cm का 9 दसवा भा यानि कि 10 भाग किये उसमें से 9 भाग तो 30.5 cm कितना होगा कितने cm और कितने मिलीमीटर के बराबर है तो यह पॉइंट के आगे का होगा तो वह cm है 30 cm और पीछे का है वह mm तो 30 cm और 5 mm के बराबर है ऐसे कितने बड़े मेठक एक मीटर के सकेल के बराबर होगे एक मीटर कितना होता है 100 cm तो यह 30 तो उसका 3 गुणा करे तो 30 का 3 गुणा होगा 90 ठीक है 3 इंटू 0 0 3 इंटू 3 9 तो 90 तो यह 90 में करीब 3 आ जाएंगे ठीक है तो उसके बाद का चौथा होगा वह बाहर आएगा पूरा नहीं आएगा तो कितने बड़े मेठक एक मीटर के सकेल के बराबर होगे तो हम उसको 3 लिख सकते हो नजदीक का अंसर अगर वे एक कतार में बैठे तो कितने छोटे मेठक एक मीटर जगह घह रहेंगे अब एक मीटर यानि 100 cm होता है अब यह 0.9 cm तो वह कितना 9 mm तो इसके ऐसे 10 होगे तो वह हो जाएगे 9 cm तो अगर उसका हम इस तरह से देखे तो 11 और 9 तो करीब 90 cm में ऐसे 100 जाएंगे उसके बाद बचे 10 cm तो 10 cm में कितने आएगे 11 तो इसका जवाब आएगा 111 तो एक कतार में बैठ है तो छोटे में डग 111 छोटे में में डग एक मीटर की जगह घह रहेंगे उसके बाद अभ्यास का सम है किल की लंबाई 2 cm और कितने mm या फिर दो पॉइंट कितने cm है तो हमें देखना होगा यह 0 से शुरू हो रहा है यह 2 एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो तो यह 9 mm है या फिर उसको कहते है दो पॉइंट 9 cm तो इसका जवाब आज़ा है यह किल की लंबाई आगे इसके बाद है यह भिंडी इस भिंडी की लंबाई कितने cm और कितने mm है अब यह भिंडी सुरू होती है एक से सुरू होत ठीक है तो जितना भी हम लेंगे उसमें से एक कम कर देना है अब यह खतम कहां पर हो रही है यहां पर आ रही है तो यहां से हम इसको स्केल से लेते है तो यह कितना आ रहा है नो के बार एक दो तीन तो यह तीन मिलिमीटर है ठीक है अब यह 9 है इसमें से एक कम हो जाएगा तो यह होगा 8, तो इतना होगा 8 cm और 3 mm, तो इस भिंड़ी की लंबाई 8 cm और 3 mm है, हम इसे 8.3 cm भी लेख सकते है, तिसरा है, इस पन्ने पर दिये गए स्केल के सहारे, मुंबती 1 और मुंबती 3 की लंबाई में अंतर पता, अब मुंबती की लंबाई कितनी होगी, यह उपर की है, यह मुंबती की लोग है, जिसको जियोत कहते है यह वाले, और यह मुंबती है, तो यह हम मुंबती 3 की लंबाई नाते है, ठीक है, तो कैसे ना पहेंगे, यहाँ पर रखा 0, और यहाँ पर यह, तो मुंबती 3 की लंबाई कितनी है, 6 cm, तो मुंबती 3 की लंब यहां पर जीरो रखा। तो वह आ रही है 3 cm तो मुंबत्यक की लंबाई है 3 cm इससे लोग की लंबाई भी नाप सकते हैं मुंबत्यक की भी नाप सकते हैं तो पहला है मॉम्बत्ती एक की लंबाई तो वह हम लिखते है यह रहा तीन लॉवन तो यह कितनी है लॉव यह जिरो है और यहां पे आ रही है एक दो तीन चार पाँच तो यह है एक सेंटीमीटर पाँच मिलिमीटर मॉम्बत्ती दो तो यहां पे जिरो आ गया यहां पे तो यहां रहा है पाँच सेंटीमीटर मॉम्बत्ती दो की लोग तो जिरो और यहां पे आ रहा है पाँच छे और साथ तो एक सेंटीमीटर साथ मिलिमीटर और तीसरा है मुंबती 3 तो यह आ रही है 6 cm और तीसरे की लो आ रही है 0 से 1 उसके बाद 5 6 तो 1 cm 6 mm अब अंतर कितना होगा यह 6 और यह 3 है तो 6 में से 3 निकालेंगे तो हो जाएंगे 3 तो उन दोनों के बीच का जो अंतर है वो है 3 cm अब इसको cm में लिखे तो 3 cm यानि की 3.0 cm 1 cm 5 mm यानि की 1.5 cm 5 cm यानि की 5.0 cm 1 cm 7 mm यानि की 1.7 cm 6 cm यानि की 6.0 cm 1 cm 6 mm यानि की 1.6 cm उसके बाद अंदाजा लगाओ और रंग बरो बीना ना पे नीचे दूहीवी डंडियों में दिखाएंगे रंग बरो फिर जाच करो तो 1 cm से छोटी डंडी में लाल रंग बरना है एक से दो के बीच में हो तो नीली आम अंदाजा लगाना है तो 1 cm से बी इस तरह से चारो रंग हमें बरने है पहले एक सेंटीमीटर से छोटी तो हमें कौन सी लग रही है एक सेंटीमीटर से छोटी होंगी तो यह वाली है यह छोटी है एक सेंटीमीटर से तो इसमें हम लाल रंग बरते है तो मेरे पास लाल रंग है तो यह मैंने इसमें बर दिय एक सेंटीमीटर से दो सेंटीमीटर के बीज की डंडी तो निली तो यह रही तो मुझे जो जो लग रहे है यह इसको निली कर देता है यह वाला भी निला यह वाला भी अब 2 सेंटीमीटर से 3 सेंटीमीटर के पीच की डंडी को हरा रंग करना है तेकिन मुझे यह रग रहा है यह भी 2 सेंटीमीटर होगी उसके बाद यह भी 2 सेंटीमीटर होगी यह भी होगी अब हरा रंग जिसमें तीन लग रहा है उसमें हरा तो ये तीन लग रहा है तो मैं इसमें हरा रंग पर देता हूं और चौथा है तीन से चार के बीच में नारंगी तो यह दोनों नारंगी लग रहा है तो मैं इसको नारंगी रंग पढ़ते हैं तो यह मैंने पढ़ती है नारंगी अब हम चेक करते हैं कि सही है नहीं तो मेरे पास स्केल है तो हम देखते हैं लाल वाला तो यह वाला देखो यह छोटा है एक सेंटिमीटर से तो यह सही आया उसके बाद नीले तो यह देखते हैं तो यह एक से दो के बीच में आनी चाहिए तो यह एक से ज्यादा दो के कम तो तो सही है ये वाला गलत रहा ये गलत रहा कम है ये गलत रहा ये वाला देखते हैं तो ये सही है देखो ये वाला सही है उसके आगे देखते हैं दो सेंटीमेटर से तीन के बीच तो ये हरी वाली ये सही है उसके वाद ये वाली ये भी सही है ये वाली ये वाली ये भी सही है ये वाली नहीं है ये दो से कमा रही है इसके बाद ये वाली ये एकदम सही है ये वाली भी ये गलत है और ये अखरी वाली तो ये सही है अब तीन से चार के बीच में तो ये देखते है ये वाली है नहीं है और ये वाली भी नहीं तो तीन से चार के बीच की कोई डंडी है ही तो यह सब हमने कर दिया और यह सब सही है कुछ सही आये कुछ गला रहे है लेकिन हमारा अंदा आ जा था लेकिन हमने नात के देखा तो कुछ हमारे सही आ रहे है